भाई गंगा जी का जो पानी है काफी हाई अलट पर है कहाई अगर इससे दो गुना पानी ओर आ जाए तो भाई हरद्वार को ले डूबेगा तो कैसे हैं आप लोग और फिर से स्वागत हैं आपके एक नहीं वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक हरद्वार में बहुती सुन्दर पलेस दिखाऊंगा मतलब काफी अच्छा व्यू दिखता है यहां से और मुझे नहीं लगता आपने की पहले आप यहां पर आयो हैं हरद्वार मतलब इस जंगा पर और यदि आप पहले आचुके हैं तो मुझे कमेंट करके जिरूर बदाए और आज का जो मोसम है काफी खराब है और हलके हलकी बारिस हो रही है और काफी अच्छा मोसम हो रखा है गूमने के लिए और अभी मैं आप लोगों को व्यू दिखाता हूँ कितना तेज बाव होया पानी का और सामने आप लोग पहाड देखी रही है और यहाँ पर यह लेविल बनाया गया है पानी का और आप लोग देख सकते हैं कितना ही अच्छा नजा रहा है और चलिए मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा आगे से और यह देखेगा इस कितना ही अच्छा नजा रहा है यहां से जो दिख रहा है और सामने जो पहाड आप लोग देख रहे हैं उदर महाँ पर चंडी दीवी का मंदिर है और सामने यह जो है राजा नैसनल पार्क है और उदर देखेगा इस बादल एसा लग रहा है कि जिसे बादल नीचे आ गए हो और काफी ठंडी ठंडी हावा चल लई है दोस्तों यदि आपने अभी तक चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चेनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अभी मैं आपको लेके चलता हूँ एक दूसरी जगा वहाँ से आपको दिखाऊंगा काफी अच्छा विउव और काफी सांदा नजारा दिखते हैं वहाँ से भी और भाई कुछ ऐसा दिखते हैं यहाँ से एड्रस में वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूगा और आगए हम अपनी दूसरी लूकेशन पर और काफी पानी कब आ हो गया है जो वह काफी तेज है आपे पहले तो काफी कम होगा करता था और उपर बारिस होने के वज़ा से काफी पानी बढ़ गया है आप लोग देख सकते हैं कितना पानी तेज है और यहाँ पर नाना तो बहुत ही मुश्किल है बार से जो यातरी आते हैं उनको पता नहीं होता है यहाँ पर पानी जो है गंगा जी का अचनक बढ़ जाता है और काफी लोग यहाँ पर डूप चुके हैं और अभी जो मैं आपको फोटो दिखा रहा हूं यह है फोटो एक दिन पहले की है और आप लोग देख सकते हैं पत्थर जो हैं दिख रहे हैं और आज जो है पानी कितना बढ़ गया है पत्थर जो है डूप चुके हैं पूरे आप लोग देख रहे होंगे भाई गंगा जी का जो पानी है काफी हाई अलट पर है और काफी पानी आ रहा है उपर से और अभी हम आए हैं तीसरी लोकेशन पर सत्गुरु स्वामी घाठ है यहां पर काफी अच्छा मुसम है दोस्तों आजगा तो और आप लोग पढ़ सकते हैं सरस बरन को सुचित कह जाता है कि ठोका नंबर एक से अठारा तक गंगा नदी में बाओ अत्यदिक तेज और पानी अत्यदिक गहरा है नदी तल पर गहरे गड़े हैं अत्य कोई व्यक्ति नदी में सनान ने सनकने न जाए कि भाई जितना पानी का बाओ अभी बढ़ रख है अगर इससे दो गुना पानी ओर आ जाए तो भाई हर्दवार को ले डूबेगा अभी मैं आपको दिखाता हूँ इस घाट पर दोस्तों एक हफ्ता पहले असानी से सनान किया जा सकता था और अभी आप लोग देखे रहे हैं पानी कितना बढ़ चुका है यहाँ पर पानी यह महादेव का मंदिर है तो गाई आज के विलोग में बस इतना ही और यदि आपने बेस्ट आसरम की वीडियो नहीं देखी है तो लिंक मैंने डिस्किस्टन में डेल दिया है आप लोग जाए जरूर देखिए और हर्की फोड़ी के पास में जो बेस्ट आसरम है मैंने वी मिलते हैं नेक्स्ट विलोग में आसरम के पास में जरूर देखिए और देखिए हो जरू है वीम然 जरूर देखिए और मैंने जरूर